आप सभी का बहुत धन्यवाद इस मौके के लिए। बिहार से किसी भी तरीके से जुड़ना हम लोगों के लिए बहुत गर्व की बात होती है। और क्या कहा जाए अपने बिहार के बारे में, बिहार हम लोगों के लिए जननी जन्मभूमि है, एक मिट्टी है, एक सोच है, अबीर है, कबीर है, होली है, दिवाली है, छठ पूजा है, हमारे लिए बुद्ध की धरती है, विद्यासागर का संसार है, चाणक्य की धरती है, हम सबके लिए बहुत कुछ है। हमारे लिए जेपी का आंदोलन है बिहार, एक क्रांति का नाम है, एक ऐसे सोच विचार का नाम है जो इंसान को श्रेष्ठतम बनने के लिए प्रेरित करता है। और एक से एक चुटकुले बिहार और बिहार के लोगों से जुड़े हुए थे। तो ऑन अ लाइटर नोट, जब किसी बिहार वाले का दिल टूटता है तो वो आईएएस आईपीएस बन जाता है या बन जाती है। थोड़ी सी मेहनत करके हम लोग पूरे देश क्या विदेश में भी अपना नाम रोशन करते हैं बिहार का। हालांकि मैं क्षेत्रवाद में बहुत ज्यादा भरोसा नहीं करती हूं, लेकिन मुझे लगता है कि बिहार हम सबके लिए वो घर जाना है जिसके लिए हम पहले से ही ट्रेन का टिकट कटाते हैं। ट्रेन पे चढ़ के दिल्ली आना, एक जीवन बनाने की कोशिश करना, हम सबके अंदर एक ऐसी ताकत है उस धरती की वजह से जिसने मुश्किलों के साथ हम लोगों को टकराना इतना सिखा दिया है कि अब कोई भी मुश्किल आसान हो जाता है किसी bihari के आगे आते ही। एक बात का अफसोस हम सबके दिल में रहता है कि बिहार जन्मभूमि जरूर है लेकिन कर्मभूमि नहीं बन पाती है। अवसरों की कमी एक नई क्रांति का बीज बो रही है और मुझे लगता है कि अगर हम सब मेहनत करें, मैं कई बार ऐसे ही बिहार के लोगों से अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे जुड़ती हूँ, विदेशों में भी उन्होंने अपने ऑर्गेनाइजेशंस बनाए हुए हैं, तो वो लोग सब बिहार के लिए कुछ करना चाहते हैं, लेकिन अगर अवसर हो तो फिर किसी बिहार को पीछे रह पाने के लिए कोई मतलब वजह नहीं रह जाएगी और हम सब श्रेष्ठतम बिहार के निर्माण में अपना योगदान दे पाएंगे। तो मुझे लगता है उस अवसर के लिए हम सबको मेहनत करनी होगी और अगर कोई हमारे सक्षम होने या ना सक्षम होने पर सवाल खड़ा होता है तो हमारा काम और दुनिया भर में हमारा नाम ही हमारी पहचान बन गई है, हमारा अस्तित्व बन गया है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मुझे लगता है इतने सारे लोग एक कमरे में हैं और आगे बढ़ रहे हैं, मुझे लगता है आप सब अपने अपने जीवन में कुछ ना कुछ हासिल कर चुके हैं या कर रहे हैं। बिहार के लोगों के बारे में बहुत सारी बातें हम लोग, जब सुप्रिया जी भी बिहार से हैं, श्वेता भी हैं बिहार से हैं, अनुराधा जी भी बिहार से हैं, हम सब जब बात करते हैं तो बोलते हैं being a Bihari is a state of mind. अब मेरे पिता आरा जिला के हैं, तो आरा जिला घर बा तो कौन बात का डर बा। <laughs> शायद वहीं से हम लोगों को इतनी ताकत मिलती है कि नजरें मिलाकर अनुराग जी से भी दस सवाल कर लेते हैं और प्रधानमंत्री से लेकर हर किसी से सवाल कर लेते हैं। कई लोगों को नागवार भी गुजरता है, कई लोग कोशिश भी करते हैं कि हमारे रास्ते में बाधा डालें, लेकिन हम लोग उससे डरने या पीछे हटने वाले नहीं हैं। उससे हमें ताकत ही और साहस ही हमारा बढ़ता है। एक और चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगी कि हम सब एक दूसरे का सम्मान करते हैं, लेकिन इसी के साथ बिहार को लेकर बहुत सारी जो भ्रांतियां हैं उसको भी दूर करने के लिए हम सबको, क्योंकि हम आपस में ही मिलते हैं, अच्छा आपकी आवाज़ से तो नहीं लगता आप bihari हैं, तो मुझे वो कॉम्प्लीमेंट नहीं लगता है। मुझे लगता है कि हम सब जो हमारी भाषा है, जो हमारी पहचान है, उस पर हम सबको गर्व होना चाहिए और आपस में भी जब हम बात करें तो गर्व होना चाहिए। और मैं तो कहती हूँ कि पूरे देश में वीकेंड आता है, लोग कहते हैं फ्राइडे सैटरडे संडे आ रहा है, बिहार में सनीचर होता है, अतवार होता है, लोटी चो लिट्टी चोखा और अचार होता है। और मुझे इससे ज़्यादा गर्व किसी बात में नहीं है जब मैं भोजपुरी में किसी से बात करती हूँ या जो हमारी जो मिट्टी की आवाज़ है उसको बुलंद करती हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, मंच पर उपस्थित सभी लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद और आप लोगों का मुझे ये मौका देने के लिए धन्यवाद।